Hello and welcome guys to your own channel Abhyas Bhumi. Guys आज हम Learning Disability के कुछ important questions को करने जा रहे हैं। गाइस Learning Disability के चैप्टर को ऑलरेडी मैं videos में अपलोड कर चुकी हूँ, अगर आप चाहें तो उसे एक बार देख सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ और ऊपर आई बटन पर भी है, आप चाहें तो एक बार उसे विजिट कर सकते हैं। तो गाइस शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, भाषा सीखने में जो त्रुटियाँ होती हैं, ऑप्शन ए उन्हें कठोरता से लेना चाहिए, ऑप्शन बी उन्हें जल्दी से दूर किया जाना चाहिए, ऑप्शन सी वे बच्चों की त्रुटियों की ओर संकेत करती हैं, या ऑप्शन नंबर डी वे सीखने की प्रक्रिया का स्वाभाविक हिस्सा होती हैं जो समय के साथ दूर होने लगती है। तो क्या लगता है गाइज आपको? तो याद रखिएगा गाइज, जब हम बी टेक वो बी एड या फिर Teaching Aptitude की बात कर रहे हैं तो हमें नेगेटिव चीज़ों से हमेशा दूर रहना है और फास्ट कोई भी चीज़ हो उससे भी दूर रहना है। हमें बच्चे की स्पीड के साथ चलना है और नेगेटिविटी से दूर रहते हुए। तो ऑप्शन ए में तो कठोरता है, ये तो बिल्कुल रिजेक्ट है। ऑप्शन बी जल्दी है, ये भी रिजेक्टेड है। ऑप्शन थ्री त्रुटियों की ओर संकेत कर रहा है, तो ऑलरेडी हम भी तो यही कह रहे हैं कि भाषा सीखने में जो त्रुटियां हो रही हैं, तो ये भी रिजेक्टेड है, यानी बिल्कुल सही guys. Option number four is the right answer. वे सीखने की प्रक्रिया का स्वाभाविक हिस्सा होती हैं जो समय के साथ दूर होने लगता है, इसमें टेंशन लेने जैसा कुछ नहीं है। अगला क्वेश्चन गाइस आपकी स्क्रीन पर, स्वलीन विकार ऑटिस्टिक डिसऑर्डर में बच्चा। गाइस मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगी, जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें आप आंसर करने में नहीं समझ पा रहे हैं कि ये आंसर सही हो सकता है या गलत हो सकता है, तो उसमें एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। कई बार क्वेश्चंस में ही क्लू होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है स्वलीन विकार, ऑटिस्टिक डिसऑर्डर में शायद आप ना समझ पाए, पर स्वलीन विकार अगर आपकी हिंदी थोड़ी सी ठीक है तो उसमें आप देखिए स्व मतलब खुद की बात कर रहा है और लीन यानी लिप्त, खुद में जो लिप्त है, खुद में जो खोया हुआ है, विकार यानी डिसऑर्डर, उसमें जो बच्चा होगा उसकी स्पेशलिटी क्या होगी, तो उसे कैसे आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे। उसमें देखिए ऑप्शन नंबर ए है अपने हाथ पैर हिलाने में कठिनाई का अनुभव करता है। तो ऐसा लगता है आपको खुद में लिप्त बच्चा हाथ पैर के कठिनाई हिलाने में कठिनाई अनुभव करता है? नहीं, मेरे को ऐसा नहीं लगता, उसे स्वलीन विकार तो नहीं कह सकते। ऑप्शन नंबर बी सामाजिक अंतःक्रिया और संप्रेषण में कठिनाई का अनुभव करता है, यानी सोशल इंटरेक्शन एंड कम्युनिकेशन में उसे प्रॉब्लम फील हो रही है। एक बार कोई ये चीज़ हम एक्सेप्ट कर सकते हैं, पर आगे देखते हैं क्या पता कोई और ऑप्शन सही हो। ऑप्शन नंबर सी अक्सर खाने से मना कर देता है। अब खाना खाना या ना खाना वो तो बच्चे की अपनी चॉइस है, उसे जैसे भूख लग रही है उस हिसाब से चलेगा। तो खाना खाने या ना खाने को डिसऑर्डर में तो मेरे हिसाब से अभी फ़िलहाल हम नहीं रख सकते। या ऑप्शन नंबर डी अपने ही कार्यों में लीन रहता है। तो अपने कार्यों में लीन रहना डिसऑर्डर यहाँ पे तो इसे कंसिडर नहीं कर सकते। तो हाँ गाइस, बिल्कुल सही, option number B is the right answer. सामाजिक अंतःक्रिया और संप्रेषण में कठिनाई का अनुभव करता है। ठीक है गाइस, स्वलीन बच्चा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, भाषा के संदर्भ में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य है। जब आप बात करेंगे निदानात्मक परीक्षण की, तो सॉल्यूशन के लिए आप जा रहे हैं ना किसी भी चीज़ में, तो ऑप्शन नंबर ए, बच्चों हेतु भाषा प्रयोग के अवसर जुटाना, may be possible. Option number B, बच्चों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करना यानी प्रमोट कर देना नेक्स्ट क्लास के लिए। तो मुझे नहीं लगता भाषा को सुधारने के लिए ये कोई अच्छा ऑप्शन है। अगला ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर सी, बच्चों को विभिन्न श्रेणियों में विभक्त कर देना। आप कैटेगराइज अगर आप बच्चों को कर देंगे तो उन पर तो नेगेटिव इफेक्ट जाएगा, तो ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। Last option, option number four, बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान करना। तो भाई सीधी सी बात है, अगर आपको उपचार जिस चीज़ का करना है तो पहले कारण तो आपको पता होना चाहिए। तो बिल्कुल सही, option four is the right answer, बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान करना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः निर्भर करती है। जब आप रेमेडियल टीचिंग की बात कर रहे हैं तो उसकी सक्सेस डिपेंड करेगी। क्या लगता है गाइज आपको? ऑप्शन नंबर ए, बच्चों की समाज सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर, सोसाइटी कल्चरल एक्टिविटीज़ पे डिपेंड कर सकता है क्या? देखते हैं आगे अगला ऑप्शन क्या है। बच्चों की भाषागत त्रुटियों की सूची बनाने पर। अब आप लिस्ट अप करते रहेंगे तो ये तो फिर हो गया। ऑप्शन नंबर सी, समस्याओं की पहचान पर, या फिर ऑप्शन नंबर डी, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। तो मुझे तो बिल्कुल सही guys, option number four is the right answer, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। जब आप समस्याओं के सही कारणों को पहचान पाएंगे तभी तो आप उसका सॉल्यूशन कर पाएंगे, नहीं तो आपको ऐसा लगता है कि बिना कारण जाने आप सॉल्यूशन किसी भी प्रॉब्लम का कर सकते हैं। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, नेहा अपनी बात करते समय अपनी मातृभाषा के शब्दों का प्रयोग करती है, आप क्या करेंगे? तो क्या कर सकते हैं भाई, जब एक बच्चा अपनी मातृभाषा का यानी मदर टंग का यूज़ कर रहा है, देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए, लक्ष्य भाषा के शब्द का प्रयोग करते हुए सहजता से उसके वाक्य को दोहराएंगे। लक्ष्य भाषा यानी जो आपको सिखानी है, जो आपका एम है कि बच्चा ये वाली लैंग्वेज को जल्दी से लर्न कर ले, ठीक है, तो आराम के साथ आप उसे सिखा रहे हैं। या फिर ऑप्शन नंबर बी, उसे डांटेंगे कि वह अपनी भाषा के शब्दों का प्रयोग ना करे। अब डांटना तो गलत बात है ना, बच्चा अपनी बात कह रहा है तो वो भाषा का प्रयोग, आप ठीक है आप उसे कोई भाषा सिखाना चाहते हैं, पर ऑलरेडी जो उसे भाषा आती है फ़िलहाल तो वो उसी भाषा में एक्सप्लेन करेगा ना।
अगला ऑप्शन है आपका, उसे बताएंगे कि किसी शब्द विशेष को क्या कहते हैं। तो किसी शब्द विशेष को आप बताएंगे तो उसका मतलब आप उसे रटवाने की कोशिश कर रहे हैं कि बेटा इसका मतलब ये है, तो ये तो संभव नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर, उसे बताएंगे कि ये शब्द गलत है। तो उसकी जो मातृभाषा है अगर आप उसे ही गलत ठहराएंगे तो आप उसे सही क्या बताएंगे? तो जी हाँ, इसका राइट ऑप्शन है गाइस रिपीटेशन, यानी ऑप्शन नंबर ए, लक्ष्य भाषा के शब्द का प्रयोग करते हुए सहजता से उसके वाक्य को दोहराएंगे। अब ऐसा क्यों करेंगे गाइस? तो मैं आपको पहले ही बता दूं कि कभी भी आप छोटे बच्चे को देखिएगा तो वो कॉपी करने में ज़्यादा विश्वास रखता है। घर आता है, टीचर्स की कॉपी करता है, अपने मम्मी पापा की कॉपी करता है, तो उसे कॉपी कैट बनने में बड़ा मज़ा आता है। वो चाहता है कि जैसे सामने वाला कर रहा है या फिर मेरी आइडल पर्सनैलिटी कर रही है, मैं भी ठीक वैसा ही करूँ। तो जब आप उसके सामने उसे सही करने के बजाय उसके शब्दों को दोहराएंगे तो वो आपको कॉपी करने की कोशिश करेगा और कॉपी करने के चक्कर में वो उस भाषा को सीख जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जो बच्चे विशेष रूप से पढ़ने में कठिनाई महसूस करते हैं वे, तो गाइज अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसी का क्वेश्चन ये डायरेक्ट फॉर्म में है और कैसे डिसऑर्डर्स को इजीली याद करना है वो मेथड भी मैंने उसमें बताया है। तो उसी के अकॉर्डिंग जब बच्चा पढ़ने में कठिनाई महसूस कर रहा है तो जो स्टोरी उस वीडियो में मैंने आपको बताई थी वो थी एलेक्सिया की। तो एलेक्सिया को सबसे पहली दिक्कत घर वालों को क्या पता चली थी? पढ़ाई के लिए। स्कूल वालों को भी सबसे पहली दिक्कत क्या पता चली थी? पढ़ाई के लिए। तो एलेक्सिया को क्या घोषित कर दिया गया था? डिसलेक्सिया। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर थ्री डिसलेक्सिया से ग्रस्त होते हैं जो बच्चे पढ़ने में कठिनाई महसूस करते हैं। ग्राफ, मंदबुद्धि या सीखने में अक्षम, ये चीज़ें है ही नहीं। Option number three is the right answer. ठीक है गाइज, डिसलेक्सिया से ग्रस्त होते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गाइज अगर आपको वीडियो समझ में आ रही है, अच्छी लग रही है तो please like share and subscribe करना ना भूलें। अगला क्वेश्चन है, सातवीं कक्षा में पढ़ने वाली रूबी कक्षा में सबसे पहले अपना कार्य समाप्त कर लेती है। हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? एक छोटी सी बच्ची है जो अपने काम को समय से पहले निपटा लेती है, तो अब आप क्या करोगे? अब आप हिंदी भाषा के टीचर हो। ऑप्शन नंबर ए, रूबी को दूसरे बच्चों के कार्यों की जांच का एकमात्र अधिकारी बताएंगे। भाई ये तो गलत बात है, एक बच्चे को आप टॉप पे नहीं रख सकते। ऑप्शन नंबर बी, रूबी की तुलना दूसरों से करेंगे। Comparison is never acceptable, comparison आपको करना ही नहीं है। ऑप्शन नंबर थ्री, रूबी को उसकी पसंद का कार्य करने के लिए कहेंगे, हम्म, ये पॉसिबल है। या फिर ऑप्शन नंबर फोर, रूबी से शांत बैठने के लिए कहेंगे। नहीं भाई, हमें बच्चे को क्रिएटिव बनाना है, हम उसे शांत बैठने के लिए क्यों कहेंगे? तो यानी option number three is the right answer.
रूबी को उसकी पसंद का कार्य करने के लिए कहेंगे। गाइज एक बात का ध्यान रखिएगा, कई बार क्वेश्चन करते समय हमें आंसर एक्सेप्ट और रिजेक्ट करने पड़ते हैं और कई बार ऐसा होता है कि दो आंसर बिल्कुल सही लगते हैं, फिर भी उनमें से हमें एक बेटर ऑप्शन की तलाश करनी होती है। तो बीएड करते समय आपको ये बात टारगेट रखना है अपने दिमाग पर कि किसी भी आंसर का हमें सबसे बेहतर से भी बेहतर आंसर जो होगा वो हमें ढूंढ कर निकालना है। तो कई बार कोई चीज़ अच्छी हो सकती है, कहीं पे कोई चीज़ गलत हो सकती है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको सही और गलत का अंदाज़ा अपने आप से लगाना है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कक्षा पाठ में पढ़ने वाली नंदिनी लिखते समय वर्तनी की अशुद्धियाँ करती हैं। कक्षा आठ होगा गाइस ये। भाषा शिक्षक के रूप में आप अपनी क्या जिम्मेदारी मानते हैं? अब एक छोटा सा बच्चा है जो पढ़ते समय वर्तनी में अशुद्धियाँ कर रहा है, तो आप क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर ए, नंदिनी को ऐसे अवसर प्रदान करेंगे कि वो स्वयं में सुधार कर सके। अगर वो स्वयं में सुधार कर पाती तो वो गलतियाँ करती ही क्यों? ठीक है गाइस, तो ये ऑप्शन रिजेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले सॉरी ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। नंदिनी की अशुद्धियों को काट कर सही करना और उन्हें बीस बीस बार लिखवाना। भैया आपने उसकी अशुद्धि ठीक है उसे काटा और उसे बोला कि चल भैया बीस बीस बार सही करके लिख, तो ये तो उसके लिए एक सज़ा हो जाएगी और दंड हमेशा अच्छा नहीं होता। अगले ऑप्शन की तरफ, नंदिनी को समझाना कि वर्तनी की अशुद्धियाँ करने पर उसके अंक कट जाएंगे। जहाँ पे बात आएगी मार्क्स की तो वहाँ तो ऑलरेडी ऑप्शन नेगेटिव चला गया। हमें बच्चे के मार्क्स को इम्प्रूव करना है, पर मार्क्स को इम्प्रूव करने से पहले हमें बच्चे की क्वालिटीज़ को इम्प्रूव करना है, उसकी जो डिसेबिलिटीज़ है उन्हें रिड्यूस करना है। ठीक है गाइज, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। अब बचा है लास्ट ऑप्शन, नंदिनी को समझाना कि वर्तनी की शुद्धता ही लेखन का सशक्त पहलू है। जी हाँ, जब भी कोई बच्चे से आप काम करवाएं तो उस बच्चे से जो वो काम कर रहा है उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में उसे ज़रूर बताएं। ये बच्चे को हेल्प करेगा उस चीज़ को बेहतर सीखने पे। तो जी हाँ, बिल्कुल guys, option number four is the right answer. Nandini को समझाना है कि वर्तनी की शुद्धता ही लेखन का सशक्त पहलू है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में, रमेश सातवीं कक्षा में पढ़ता है, वह सामान्य बातचीत में ठीक है लेकिन पढ़ते समय वह बार-बार अटकता है, वह संभवतः डैश से ग्रस्त है। क्या लगता है गाइस आपको, क्या प्रॉब्लम हो सकती है रमेश की? Option A dyscalculia, option B dysgraphia, option C dyslexia या फिर ऑप्शन फोर डिस्फेजिया। क्या लगता है गाइस आपको? सामान्य बातचीत में ठीक है लेकिन पढ़ते समय वो बार-बार अटक रहा है। पढ़ना है ना, पढ़ने में क्या बताया था, अलेक्सिया को क्या था? Dyslexia. Very good, option three is the right answer, dyslexia. Okay guys, इसी के साथ हम वीडियो कंप्लीट करते हैं। Please like, share and subscribe button. Thank you for watching. जय महादेव।